हाय दोस्तों, आप लोग कैसे हो? ये देख लीजिए, मैंने naan khatai बनाया है और ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। मैंने लिया है घी, ये देसी घी है एक कटोरी, और ये बारीक चीनी है, और ये जो चीनी है शक्कर बोलते हैं ना, शक्कर है जो शक्कर में मिक्स कर देती हूँ। घी डाल के अच्छे से मिला लेती हूँ। ये देख लीजिए, घी थोड़ा थोड़ा डाल के आप कीजिए, इसे बनाते हैं ना तो अच्छा बन के रेडी होता है। ये देख लीजिए कैसा बढ़िया सा पेस्ट बन के तैयार है। ऐसे ही बनाना है। घी कम पड़े तो और डालते रहो। अगर घी ज़्यादा नहीं है आपके पास तो ऑयल भी डाल सकते हो, जो डालडा रहता है ना, डालडा, उससे बनाएंगे तो बहुत ही बढ़िया बनेगा। मैंने मैदा लिया है, बेसन है और ये रवा है। तीनों चीज़ को मैं मिला लेती हूँ अच्छे से, रवा, मैदा और बेसन। और इसमें थोड़ा सा बेकिंग सोडा डालती हूँ, वो भी मिला लेती हूँ। और जो मैंने पेस्ट बनाया है ना घी और चीनी का, वो मिला देती हूँ। बस इतने से ही naan khatai बन के तैयार होती है। ये बना के डिब्बे में भर के रख दें तो बच्चे खाते हैं, बड़े खाते हैं और ख़राब होने वाली चीज़ नहीं रहती है। ये देख लीजिए, ऐसे ही मसल मसल के इसका डो एकदम टाइट रहना चाहिए। ये देख लीजिए, अब इसे रख देती हूँ सेट होने के लिए। और यहाँ मैंने नमक लिया है एक पैकेट, और इसे रख देती हूँ गर्म होने के लिए। अब इस जितना बड़ा आपको चाहिए उतना बड़ा आप बना सकते हो। ये देख लीजिए, मुझे तो इतना ही पसंद आया। और ये फूलता है तो फूल के बड़ा हो जाता है। ये देख लीजिए, ऐसे शेप बनना चाहिए। और एक बर्तन में मैं घी लगा देती हूँ, जो मुझे पतीले में रखना है। वहाँ पे हमारा पतीला भी गर्म हो रहा है।
ये देख लीजिए, आप इसे कुकर में भी बना सकते हो, उसमें भी नमक डाल के आप रख सकते हो। उसकी सीटी निकाल दीजिए, तो उसमें भी बन के तैयार होता है, लेकिन मीडियम आंच में बनाएं, नहीं तो ये नीचे से जलने लगता है। मैंने थोड़ा चाकू से इसे ऐसे डिज़ाइन में कर दिया है। थोड़े से ड्राई फ्रूट्स ऊपर से डाल देती हूँ। तरह से बना लेना है और 10 मिनट के बाद इसे चेक ज़रूर करें। ये देख लीजिए हमारा बन चुका। 15 मिनट पूरे लगे, मैंने 10 मिनट के बाद चेक किया था तो आधा बन चुका था। फिर मैंने 5 मिनट और इसे पका लिया। आप भी दोस्तों ऐसे ही बनाइए, खाइए और एंजॉय कीजिए। Bye bye.